मंत्री विजेवर्गे की करीबी बिजनसमेन को धमकी का आउडियो इन दोर में भेजा वोइस मेसिज बोला मुझे पता है तेरा लड़का किस स्कूल में जाता है नमस्कार, मैं श्वेता आपका दखबरदार न्यूज में स्वागत करती हूँ इस तरह का धमकी भरा आउडियो मेसिज इन दोर के टाइल्स कारोबारी और भाजपा नेता अमरदीप सिंग ओलखो मिला है कारोबारी अमरदीप सिंग ओलख मंत्री केलाश विजेवर्गे के करीबी हैं वोइस मेसिज से पहरे ब्रटेन के नमबर से फोन भी आया था फोन रिसीव नहीं करने के बाद दो वोइस मेसिज भेजे गए जिसमें गैंग्स्टर लॉरेंस विश्णोई का नाम का जिक्र करते हुए धमकी दी है विश्णोई वही सक्ष है जिसका हाथ पंजाबी सिंगल सिद्धू मुसे वाला हत्या कांड में रहा है सल्वान कान को भी जान से मारने की धमकी दे चुका है फिलहाल तेहार जेल में बंद है एक छे सेकंड और दूसरा छत्ते सेकंड का वोइस मेसिज इस्टार लिंक स्काइलाइन नियर मयंक वाचर पार्क बिचॉली हपसी निवासी कारोबारी अमरदीप सिंग ओलक ने क्राइम ब्रांच को बताया कि ये लौरेंस विश्णोई के नाम से कॉल आया है रंगदारी दिखाते हुए रुपए मांगे गई मामले में क्राइम ब्रांच और एटी एफ भी जाच में जुट गई है उन्होंने बताया है कि विदान सबाच चुनाव में बाचपव विस्तारक बनकर विदान सबाच छेतर एक में संगठन का काम देख रहा था वरतमान में उज्जेन लोग सबाच छेतर का विस्तारक ब्रभारी हूँ 19 जन्वरी को रात एक बजे मुझे आरोपी नमबर धारक से वाटसेप पर दो मिस्स कॉल्स दिये फिर 6 सेकंड का वोईस कॉल आया दूसरा मैसेज 36 सेकंड का आया गेंग्स्टर लॉरेंस विश्णोई ने जेल में बैठकर ही सलमान खान को दम की दे दी थी एक टीवी चैनल को दिये गए इंटरिव्यू में उसने कहा था कि अगर सलमान खान ने विश्णोई समाज से माफी नहीं मांगी तो अंजाम बुगतने के लिए तैयार रहे खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी और खास कबर के साथ तब तक के लिए नमस्कार और दिखते रहिए दाख खबरदार नियूज अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अपने सपनों का घर बना रहे हैं एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशन्स आपके लिए तैयार है मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकरशक वास्तु कला और विशशग्य वास्तु परामर्ज तक हम आपके सपने को साकार करते हैं वास्तु कला वास्तु और हुनर इतने बढ़ियां दिये गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं झाल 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 झाल